नमस्कार बच्चों, आज हम आपके लेखा शास्त्र के दूसरी पुस्तक के पाँचवें अध्याय लेखांकन अनुपातों का तीसरा भाग देखने जा रहे हैं। पिछले दो भागों में आपने दो प्रकार के अनुपात, द्रवता अनुपात व ऋण शोधन क्षमता अनुपातों पर चर्चा की, उसके प्रश्न किए। आज हम बात करेंगे क्रियाशीलता अनुपातों के बारे में। बच्चों, क्रियाशीलता अनुपात किसी कंपनी के अपनी संपत्तियों को, जैसे स्टॉक हो या आदि संपत्तियाँ हो, ऐसी संपत्तियों को बिक्री में या विक्रय में बदलने की क्षमता व कुशलता को दर्शाते हैं। यह अनुपात यह व्यक्त करते हैं कि एक लेखा अवधि के दौरान नियोजित परिसंपत्तियों या परिसंपत्तियों के घटकों को किस कुशलता से या कितनी बार विक्रय में परिवर्तित किया गया है। ऊँचे अनुपात का मतलब होगा कि संपत्तियों का बेहतर उपयोग किया गया है। यह अनुपात जितने ऊँचे आएँगे, इसका अर्थ यह होगा कि हम अपनी परिसंपत्तियों को, चाहे वो स्टॉक हो या किसी भी अन्य प्रकार की संपत्तियाँ हों, उनको हमने शीघ्रता से और कई बार बिक्री में परिवर्तित किया है, यानी हम अच्छा विक्रय कर रहे हैं। अच्छा विक्रय अर्थात अच्छा लाभ, अच्छा व्यवसाय का चलना। तो इसलिए ये अनुपात बहुत महत्वपूर्ण माने जाते हैं, क्योंकि यह हमें दर्शाते हैं कि एक कंपनी अपने मूल कार्य में, जो कि वस्तुओं या सेवाओं आदि की बिक्री करना है, उसमें कितनी क्रियाशील, कितनी कुशल है। इस अनुपात के अंदर हम कुछ मुख्य अनुपातों की जो बात करेंगे वो इस प्रकार है। हम एक एक करके इन पर चर्चा करते हैं। आइए सबसे पहले अनुपात की तरफ चलते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण अनुपात इसे माना जाता है। इस अनुपात का नाम है रहतिया आवर्त अनुपात। रहतिया अर्थात इन्वेंट्री या स्टॉक। जो हमारे पास स्टॉक होता है अपने माल का, उस स्टॉक को हम कितनी बार बिक्री में परिवर्तित कर पाए हैं, कितनी शीघ्रता व कुशलता से हम अपने स्टॉक को बेच पाते हैं, ये अनुपात यही दर्शाता है। इस अनुपात का सूत्र है प्रचालन से आगम की लागत, यानी वस्तुओं को बिक्री करने में, उससे आमदनी इकट्ठा करने में जो लागत आती है, उस लागत को ऊपर रखकर आप नीचे औसत रहतियों को रखेंगे। अब इसकी मदों के बारे में भी हम चर्चा करेंगे। पहले आइए देखते हैं कि यह अनुपात यह दर्शाता है कि तैयार माल के जो रहतियाँ या स्टॉक हमारे पास है, उनकी प्रचालन से आगम में कितनी बार परिवर्तनशीलता देखी गई है, यानी कितनी बार, कितने अच्छे से हम अपने तैयार माल की रहतियों को प्रचालन से आगम, यानी एक तरह से कहें तो बिक्री में उनको बदल पाए हैं।
वर्ष के दौरान क्रय व प्रतिस्थापित हुए रहतियों के आवर्त का अध्ययन करता है, यानी एक वर्ष के दौरान जो हमने रहतियाँ खरीदी या जो हमने रहतियों का इस्तेमाल किया, उनके ज़रिए हमने कितना विक्रय किया, कितनी आगम एकत्रित की, ये उसके बारे में चर्चा करता है। आइए एक उदाहरण की सहायता से अब हम इस अनुपात को गणना करना सीखते हैं। बच्चों, हमारे पास इस उदाहरण में प्रारंभिक रहतियाँ अठारह हजार, अंतिम रहतियाँ बाईस हजार व क्रय छियालीस हजार रुपए का है। मजदूरी भुगतान चौदह हजार रुपए, प्रचालन से आगम अस्सी हजार रुपए व आंतरिक ढुलाई का खर्च चार हजार रुपए का है। अनुपात के लिए दो चीजें हम ज्ञात करेंगे, एक तो औसत रहतियाँ व दूसरा प्रचालन से आगम की लागत। यदि प्रचालन से आगम के लागत की बात की जाए तो आपको एक सूत्र आपने पढ़ा है, वो याद होगा, प्रारंभिक स्टॉक प्लस निवल क्रय प्लस मजदूरी प्लस आंतरिक ढुलाई, इसमें से घटा देंगे अंतिम स्टॉक। यदि आपको ये सूत्र याद नहीं है तो इसे याद करें अच्छे से, ये बहुत ही महत्वपूर्ण सूत्र है। यह आपको प्रचालन से आगम की लागत प्रदान करता है। प्रारंभिक स्टॉक, निवल क्रय, मजदूरी व आंतरिक ढुलाई जैसे जितने भी सीधे व्यय हैं, प्रत्यक्ष व्यय हैं, उन सबको जोड़कर उसमें से अंतिम स्टॉक को घटाकर हमें यह लागत प्राप्त होती है। तो इन सभी राशियों का हमने प्रयोग किया और लागत प्राप्त की साठ हजार रुपए की। अब हमें चाहिए औसत रहतियाँ। औसत कैसे प्राप्त होगा? प्रारंभिक व अंतिम रहतियों को जोड़कर उसे दो से भाग देकर हम औसत रहतियाँ प्राप्त करेंगे इस प्रकार से। औसत रहतियाँ आ गई बीस हजार रुपए की। इसके बाद सरलता पूर्वक आप इसे अनुपात में डालें, विभाजित करें। साठ हजार रुपए का लागत व बीस हजार रुपए के औसत रहतियाँ भाग देकर तीन गुणा यह अनुपात आया। याद करें पिछले भाग में मैंने आपको बताया था कि आने वाले अनुपात गुणा के तौर पर हम दिखाते हैं कि तीन गुणा, यानी जितनी भी हमारे पास रहतियाँ होती हैं उससे तीन गुना हम बिक्री करते हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छा संकेत है। आइए इस अनुपात पर पूछे जाने वाला एक और प्रकार का प्रश्न देखते हैं। इस प्रश्न में हमारे पास औसतन चालीस हजार रुपए का स्टॉक है, औसत स्टॉक हमें ज्ञात है। हमारा स्टॉक आवर्त यानी रहतियों का जो अनुपात हमने सीखा वह आठ गुना है। माल को प्रचालन से आगम पर यानी उसका जो बिक्री मूल्य है उस पर 20% लाभ पर बेचा जाता है। तो इसका इस्तेमाल करके हमें सकल लाभ की राशि ज्ञात करनी है। यहाँ आप एक और सूत्र सीखेंगे, एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हमें जो रहतिया या स्टॉक आवर्त अनुपात दिया गया है उसका प्रयोग करते हैं। इसके सूत्र को लिखें।
इसमें अनुपात की जो राशि या मान हमें ज्ञात है उसको रखें, औसत स्टॉक को रखें, इसको एक दूसरे से गुणा करें, आपको प्रचालन आगम की लागत प्राप्त हो जाएगी तीन लाख बीस हजार रुपए की। अब बच्चों, प्रचालन आगम की लागत तो हमें प्राप्त हो गई बीस हजार रुपए की। प्रचालन से आगम कैसे ज्ञात करेंगे हम? हमें पता है कि हम प्रचालन से आगम पर बिक्री मूल्य पर 20 प्रतिशत लाभ पर बेचते हैं। इसका अर्थ यह हुआ कि यदि हम 100 बटे अस्सी से इसे गुणा करें, हमारी लागत को यदि हम गुणा करें, यदि हम अपनी लागत को 100 बटे अस्सी, अस्सी कैसे आया? आपको इस 20 को इसमें से घटाना है, क्योंकि 20 प्रतिशत का आपको लाभ होता है। तो लागत से आप 100 बटे अस्सी को यदि गुणा कर दें तो आपको चार लाख रुपए की आगम की राशि प्राप्त होगी। इसका अर्थ यह हुआ कि तीन लाख बीस हजार रुपए आपकी लागत आई, आपने उससे जो माल, जो स्टॉक बनाया उसे आपने चार लाख रुपए में बेचा और आपने फिर बीच में इसको घटाकर देखेंगे तो अस्सी हजार रुपए का आपने लाभ प्राप्त किया। अब देखिए, ये अस्सी हजार रुपए आप सत्यापित भी कर सकते हैं कि आपकी आगम राशि चार लाख का बीस प्रतिशत है। तो क्योंकि हमें अपनी लाभ की राशि या उसका प्रतिशत आगम पर दिया था, किंतु हमारे पास आगम की राशि तो थी नहीं, हमारे पास आगत की राशि थी। तो आगत की राशि को हमने सौ बटा अस्सी से गुणा किया और प्राप्त कर लिया आगम यानी बिक्री को, जो कि चार लाख रुपए की हुई। चार लाख की बिक्री, तीन बीस की लागत, उनको घटाया और अस्सी हजार रुपए का लाभ प्राप्त हुआ, जो कि प्रश्न में हमसे पूछा गया था। तो कैसे हमने यहाँ पर पहले अनुपात का इस्तेमाल किया। अनुपात हमें आठ दिया हुआ था, औसत स्टॉक हमें दिया हुआ था, उन दोनों को इस अनुपात के सूत्र में रखकर हमने प्रचालन से आगम की लागत को ज्ञात किया। फिर लागत का प्रयोग करके हमने लाभ की राशि को ज्ञात किया। इसे करने का एक और तरीका भी हो सकता था, जो मैं सूत्र की बात कर रहा था। यदि आप अपनी आगम को x मान लें, मान लीजिए आपके आगम की राशि x है, तो आपके लाभ की राशि क्या होगी? 20 प्रतिशत आगम का, आगम का 20 प्रतिशत यानी एक बटे पांच एक्स, यह आपका लाभ है। अब एक सूत्र होता है जिसका आप यहां प्रयोग कर सकते हैं। लाभ, सकल लाभ है, ये ध्यान रखें, सकल लाभ बराबर ये प्रचालन से आगम घटा प्रचालन की आगत। इस सूत्र में आप मानों को डालें। लाभ का मान है एक बटे पांच एक्स, आगम को हमने एक्स माना, वह हमारी जो लागत है वो आई थी तीन लाख बीस हजार रुपए।
इसे मैं आपके लिए गृह कार्य के रूप में छोड़ रहा हूँ। इसे आप आगे हल करें और देखें कि क्या x की राशि चार लाख आती है कि नहीं। X यानी आपका आगम। एक बार आपके पास आगम चार लाख आ जाए तो फिर आप लाभ ज्ञात कर सकते हैं। चार लाख का बीस प्रतिशत यानी अस्सी हज़ार रुपए का आपका लाभ भी ज्ञात हो जाएगा। तो इस सूत्र का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लाभ, आगम व आगत को आपस में जोड़ने वाला यह हमारा सूत्र है। आइए अब आगे चलते हैं और अगले अनुपात पर चर्चा करते हैं। अगला अनुपात है व्यापारिक प्राप्य आवर्त अनुपात। व्यापारिक प्राप्य ट्रेड रिसीवेबल यानी व्यापार में यदि हम उधार बेचते हैं तो उससे जो प्राप्त होने वाली राशि होती है उसे हम व्यापारिक प्राप्य कहते हैं। इसमें वो राशियाँ शामिल होती हैं जो हमें अपने उधार खरीदने वाले क्रेताओं से लेनी या वसूलनी होती है। इस अनुपात को निकालने के लिए हम ऊपर प्रचालन से निवल उधार आगम को लेंगे। ध्यान रखें, उधार आगम यानी उधार में जो आपने सामान बेचा उससे जो आपको आय या आगम मिलने वाली है उसको आपने यहाँ लिखा। नीचे औसत व्यापारिक प्राप्य को रखा। औसत पहले की तरह फिर से प्रारंभिक व अंतिम को जोड़कर दो से भाग देकर आएगा। प्रारंभिक प्राप्य के अंदर आप देनदारों व प्राप्य विपत्र को रखेंगे। प्राप्य का मतलब क्या है? देनदार या देनदारों से प्राप्त विपत्र या बिल ऑफ़ एक्सचेंज। प्रारंभिक व अंतिम की राशि को जोड़कर दो से भाग दें, औसत प्राप्त हो जाएगा। ऊपर आपको रखना है उधार आगम। तो बच्चों, यह अनुपात हमें क्या दर्शाता है? यहाँ यह ध्यान देने योग्य बात है कि संदिग्ध ऋणों के लिए कोई प्रावधान यदि होगा, इस बात को पहले ध्यान दें, फिर हम इस अनुपात के महत्व पर चलेंगे कि यदि हमें देनदारों से प्राप्त होने वाली राशि पर कोई शक है, कोई संदिग्ध राशि है, उसके लिए हमने यदि कोई प्रोविज़न बनाया हुआ है, यदि हमने कोई प्रावधान बनाया हुआ है, तो उस प्रावधान को घटाने से पहले जो देनदारों की राशि थी उसको लेना है आपको, प्रावधान को नहीं घटाना, आपको सकल देनदारों की राशि को लेना है। यह अनुपात हमें यह दर्शाता है कि हमारे जो औसत प्राप्य हैं कितनी शीघ्रता से हमें उनसे राशि प्राप्त होती है। औसत प्राप्य जितने कम हो और आगम जितनी ज़्यादा हो, यह इस बात का प्रतीक है कि हम उधार बिक्री करते हैं लेकिन हमारे पास जो देनदार हैं वो ज़्यादा देर तक नहीं टिकते क्योंकि हम उनसे वसूल लेते हैं पैसा। यदि औसत प्राप्य ज़्यादा है, यदि इस अनुपात का जो अंश हर है वो ज़्यादा है, तो यह हमारे लिए अच्छा संकेत नहीं होगा। यह दिखाएगा कि प्राप्य ज़्यादा है, आप बिक्री कर रहे हैं लेकिन अपने देनदारों से राशि ले नहीं पा रहे। इसलिए यह अनुपात जितना ऊँचा हो, ऊपर की राशि जितनी ज़्यादा हो, उतना ही हमारे लिए अच्छा माना जाएगा।
इस अनुपात की सहायता से हम एक और बड़े काम की चीज़ भी ज्ञात कर सकते हैं। यदि हम दिनों या महीनों की संख्या को इस अनुपात से भाग कर दें तो हमें यह प्राप्त हो जाएगा कि हम कितने महीनों या कितने दिनों में अपने देनदारों से राशि प्राप्त करते हैं। ये वो आवर्त बता देगा हमें कि कितने दिनों या महीनों में हम उनसे राशि प्राप्त कर लेते हैं। इसके लिए हम पहले अनुपात को निकालकर उस अनुपात से दिनों या महीनों की राशि को भाग देंगे। आइए इसे भी एक उदाहरण की सहायता से समझते हैं। प्रचालन से कुल आगम चार लाख है व नगद आगम कुल आगम का बीस प्रतिशत। देखिए, चार लाख की कुल आगम है, उसमें से बीस प्रतिशत आपने नगद में बिक्री की है तो बाकी की उधार बिक्री होगी और वही हमें चाहिए। बाकी प्रारंभिक प्राप्य चालीस हज़ार, वो अंतिम प्राप्य एक लाख बीस हज़ार है। तो पहले तो बच्चों चार लाख का बीस प्रतिशत यानी अस्सी हज़ार आपने नगद बिक्री की है, तो उसमें से चार लाख में से उस अस्सी हज़ार को घटाकर तीन लाख बीस हज़ार जो है वो उधार बिक्री या उधार आगम को दर्शाएगा। औसत व्यापारिक प्राप्य प्रारंभिक व अंतिम को जोड़कर दो से भाग देकर अस्सी हज़ार का प्राप्त हो गया। तो हमारी उधार आगम की राशि है तीन बीस और औसत प्राप्य है अस्सी हज़ार। इनको भाग देकर आपको अपना अनुपात प्राप्त होगा चार गुणा। यदि यहाँ पर हमसे वो आवर्त की दिन या महीनों की गणना करने को बोला जाता है तो हम मान लीजिए महीनों की बात करें तो हम बारह महीने को ऊपर रखते और चार से गुणा करते जैसा कि इस सूत्र में था। अब महीनों को ऊपर रखें, वो अपने अनुपात को नीचे रखें। बारह बटे चार आपके पास तीन महीने आते, यानी आप सामान्यतः तीन महीनों में अपने देनदारों से राशि प्राप्त कर लेते हैं। आइए अब इसी से मिलते जुलते अगले अनुपात पर चलते हैं। यह अनुपात है व्यापारिक देय आवर्त अनुपात। जैसे हमारे व्यापार में कुछ देनदार होते हैं, वैसे कुछ लेनदार भी होते हैं जिनसे हम उधार खरीदते हैं। तो हम उनका उधार कितने आसानी से चुकता करते हैं, हम कितना सामान खरीद कर कितनी जल्दी उधार चुका देते हैं, यह हमें इस अनुपात से पता लगेगा। व्यापारिक देय आवर्त अनुपात देय के भुगतान के ढंग की ओर संकेत करता है, क्योंकि व्यापारिक देयताएँ उधार क्रय से उत्पन्न होती हैं। यह अनुपात उधार क्रय और व्यापारिक देय के बीच संबंध को दर्शाता है। इसलिए हम इस अनुपात के सूत्र में ऊपर लेंगे निवल उधार क्रय व उसके नीचे रखेंगे औसत व्यापारिक देय। उधार क्रय ऊपर व औसत देय नीचे। औसत देय फिर से आप कैसे प्राप्त करेंगे? प्रारंभिक व अंतिम को जोड़कर दो से भाग देकर। इस अनुपात में भी आप अनुपात का उपयोग करके औसत देय अवधि ज्ञात कर सकते हैं। फिर से वही दिनों या महीनों की संख्या को अनुपात से भाग दें और आपको प्राप्त हो जाएगी औसत देय अवधि। आइए इसे भी एक उदाहरण की सहायता से समझते हैं।
हमारे दिए गए वर्ष के दौरान हमने 12 लाख रुपए का उधार क्रय किया। एक अप्रैल 2016 को लेनदार यानी प्रारंभिक लेनदार तीन लाख रुपए व प्रारंभिक विपत्र, देय विपत्र एक लाख रुपए। वर्ष के अंत में लेनदार एक लाख तीस हज़ार व विपत्र सत्तर हज़ार। तो यदि हमें औसत ज्ञात करना होगा बच्चों तो हमारे प्रारंभिक देयताएँ हैं कुल चार लाख की व अंतिम देयताएँ हैं कुल दो लाख की। इनको जोड़कर दो से भाग देंगे, चार लाख और दो लाख छह लाख को जोड़कर दो से भाग दीजिए, आपको औसत देय तीन लाख का प्राप्त हुआ। ऊपर आपको रखना है निवल उधार क्रय जो कि दिया हुआ है बारह लाख रुपए। अब बारह लाख को तीन से विभाजित करें, आपको चार गुणा का यह अनुपात प्राप्त हो जाएगा। तो बच्चों, ये थे आपके तीन मुख्य आवर्त अनुपात, एक रहतिया अनुपात, एक व्यापारिक प्राप्य अनुपात और एक व्यापारिक देय अनुपात। अब अगली श्रेणी का जो अनुपात है इसके अंदर वह बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसे नियोजित पूंजी आवर्त अनुपात कहा जाता है। यह अनुपात प्रचालन से प्राप्त राशि व निवल परिसंपत्तियों यानी नियोजित पूंजी नियोजित पूंजी को ही हम निवल परिसंपत्तियाँ कहते हैं, इनके बीच का संबंध दर्शाता है। ऊँचा अनुपात बेहतर क्रियाशीलता व लाभप्रदता को दर्शाएगा। यह अनुपात जितना ऊँचा होगा उतना ज़्यादा हमारी क्रियाशीलता को बेहतर दिखाएगा। इसकी गणना करने के लिए यदि हमें यह अनुपात निकालना है तो इसकी गणना करने के लिए हम आगम यानी बिक्री की राशि को नियोजित पूंजी की राशि से भाग देंगे। विनियोजित पूंजी आवर्त अनुपात, जो कि विनियोजित पूंजी के आवर्त का अध्ययन करती है, इसको फिर हम दो भाग या इसके दो संक्षिप्त टुकड़ों में भी ज्ञात कर सकते हैं। इसके अंदर से हम दो प्रकार के अनुपात निकाल सकते हैं। पहला है स्थायी या स्थिर परिसंपत्ति आवर्त अनुपात, जिसमें हमें ऊपर तो वही निवल आगम रखना है, जबकि नीचे स्थायी परिसंपत्तियों को रखना है। दूसरा है कार्यशील पूंजी आवर्त अनुपात, इसमें भी फिर से हमें ऊपर तो निवल आगम लेकिन नीचे कार्यशील पूंजी को रखना है। बहुत सरल अनुपात है बच्चों, आप इन्हें बार-बार अभ्यास करेंगे तो आपको ये अनुपात भी याद होंगे, वो आप इनके प्रश्नों को भी आसानी से हल कर पाएँगे। ध्यान दीजिए, हमारा जो मुख्य अनुपात है वह है निवल परिसंपत्ति या नियोजित पूंजी अनुपात, जिसे ज्ञात करने के लिए हम आगम को पूंजी से भाग देंगे। हम इसके अंदर दो प्रकार के और अनुपात भी देख सकते हैं। एक स्थायी परिसंपत्ति अनुपात, जिसमें आप निवल आगम को स्थायी परिसंपत्तियों से भाग देंगे, और दूसरा है कार्यशील पूंजी आवर्त, जिसमें आप निवल आगम को कार्यशील पूंजी से भाग देंगे। जितने अधिक ये अनुपात आएँगे उतना बेहतर माना जाएगा, क्योंकि ये दर्शाएगा कि ऊपर आपने निवल आगम को रखा है, आपकी आगम, आपकी बिक्री ज्यादा है और उसके लिए इस्तेमाल की गई पूंजी कम है। तो कम पूंजी में यदि आप ज्यादा बिक्री करें, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। आइए इन अनुपातों को एक उदाहरण की सहायता से देखते हैं। इस उदाहरण में हमें निवल परिसंपत्ति अनुपात, स्थायी परिसंपत्ति अनुपात हुआ कार्यशील पूंजी अनुपात ज्ञात करना है। हमारे पास बच्चों अधिमानी अंश पूंजी, समता अंश पूंजी, आरक्षित लाभ व हानि का शेष, ये चार चीजें जो हैं आप याद करें, आपने पिछले भाग में भी सीखा होगा, ये अंशधारक निधि का भाग है। इसके पश्चात 15% ऋण पत्र, 14% ऋण पत्र, यह आपके दीर्घकालिक ऋण है। लेनदार, विपत्र व बकाया व्यय यह आपके अल्पकालिक या चालू दायित्व है। इस तरफ स्थायी संपत्तियों में मशीनरी, भूमि, मोटर कार, फर्नीचर है। व चालू संपत्तियों में रहतियां, देनदार, बैंक व रोकड़ है। यह आपके बैलेंस शीट या तुलन पत्र को ही इस प्रकार से दिया गया है। अब एक एक करके हम अपने अनुपातों की तरफ चलते हैं। हमें पता है कि इन सभी अनुपातों के लिए हमें क्या चाहिए। हमें आगम की राशि चाहिए। आगम की राशि भी प्रश्न में हमें 30 लाख रुपए की दे दी गई है, तो आगम को हम एक बार सुरक्षित रख लेंगे यहाँ पर। अब निवल परिसंपत्ति आवर्त ज्ञात करने के लिए आपको क्या चाहिए? विनियोजित पूंजी। आपने पिछले भाग में सीखा होगा, विनियोजित पूंजी ज्ञात करने के लिए हम सूत्र लगाएँगे अंश पूंजी जमा आरक्षित व अधिशेष, यानी कुल अंशधारक निधि जमा दीर्घकालिक ऋण। तो यदि हम इन सबको जोड़ें तो हमारे पास चार लाख, छह लाख, एक लाख, तीन लाख, दो लाख और दो लाख, इस पर ध्यान दीजिए। चार लाख और छह लाख की दोनों दो प्रकार की पूंजियाँ हैं। एक लाख और तीन लाख हमारे आरक्षित व अधिशेष की राशियाँ हैं। ये हो गई अंशधारक निधि। दो प्रकार के ऋण हैं, दो दो लाख के, ये हो गए दीर्घकालिक ऋण। इन सबको जोड़कर आपके पास 18 लाख रुपए की विनियोजित पूंजी आ गई।
बच्चों, यह विनियोजित पूंजी की राशि हम एक दूसरी विधि से भी ज्ञात कर सकते हैं, आपको याद होगा यह भी। इसके लिए हम परिसंपत्तियों को लेंगे, हम कुल परिसंपत्तियों को लेंगे, जिसमें सबसे पहले हमारे पास आठ लाख, पांच लाख, दो लाख और ये एक लाख, ये चार हमारी स्थायी परिसंपत्तियां आ गई। आठ लाख, पांच लाख, दो लाख और एक लाख, इन चारों को जोड़ा तो आपके पास क्या प्राप्त हो गई? स्थायी परिसंपत्तियों की राशि। स्थायी परिसंपत्तियों में आपको चालू परिसंपत्तियों को जोड़कर चालू दायित्वों को घटाना है, यानी आपको कार्यशील पूंजी ज्ञात करनी है, जो कि दो लाख रुपए आ जाए। कैसे आएगी ये? चालू परिसंपत्तियां हैं ये, इन चारों को यदि आप जोड़ें आपको चार लाख रुपए की राशि प्राप्त होगी। चालू दायित्व है ये, इनको आप जोड़ें आपको दो लाख रुपए की राशि प्राप्त होगी। चालू परिसंपत्तियों में से चालू दायित्वों को घटाएं, आपको कार्यशील पूंजी की राशि प्राप्त होगी। स्थिर परिसंपत्तियों में कार्यशील पूंजी को अगर जोड़ दें तो 16 और 2, इससे भी हमें 18 लाख की राशि प्राप्त होगी। लेकिन यदि आपके पास प्रश्न में दोनों विकल्प हैं तो आप हमेशा इसे सीधे रास्ते से निकालें, जैसे हमने पहले निकाला। पहले अंशधारक पूंजी को जोड़ा, पूरी निधि को जोड़ा, इसके बाद हमने उसमें दीर्घकालिक ऋणों की राशि को जोड़ा और हमने अपनी विनियोजित पूंजी की राशि प्राप्त की 18 लाख रुपए। पूंजी 18 लाख है, आगम 30 लाख। अब आप इसे बस अनुपात में डालें, 30 लाख का आगम, 18 लाख की पूंजी, आपका अनुपात आ गया एक दशमलव छह सात गुणा। दूसरा अनुपात है स्थिर परिसंपत्ति अनुपात। स्थिर परिसंपत्तियां हमने यहां जोड़ी जो कि 16 लाख रुपए की आई। तो इसमें आप ऊपर तो आगम रखेंगे, नीचे 16 लाख रुपए की स्थिर परिसंपत्तियों को भाग देकर एक दशमलव आठ आठ गुणा आपका यह अनुपात निकल कर आएगा। अंतिम अनुपात कार्यशील पूंजी अनुपात है। कार्यशील पूंजी अनुपात निकालने के लिए ऊपर आगम, नीचे कार्यशील पूंजी को रखेंगे जो कि यहां दो लाख आई थी। इनको जो भाग देकर भी आप पंद्रह गुना का अपना कार्यशील पूंजी आवर्त अनुपात ज्ञात कर सकते हैं। तो बच्चों, आज हमने आवर्त अनुपात के अंदर आने वाले पांच अनुपातों पर विस्तार से चर्चा की। आपने देखा कि इन अनुपातों में सूत्रों का बहुत महत्व है। आप इन सूत्रों को लिख कर बार-बार इनके प्रश्नों से अभ्यास करें। जितना आप अभ्यास करेंगे उतना आपको सूत्र भी धीरे-धीरे याद होते जाएंगे, वह आपको उनको उपयोग करना भी समझ में आएगा। आज जो अनुपात हमने सीखे, मैं आशा करता हूं आपको वो समझ आए होंगे। इस अध्याय के अगले भाग में हम अंतिम श्रेणी के अनुपातों पर चर्चा करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।